Hello dear student, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और आज मजा आ जाएगा, मैं मास्टर वीडियो लेकर के आया हूं business communication की, व्यावसायिक संचार की। और मैं जितनी भी वीडियोस यहां पर देता हूं सारी की सारी वीडियोस एकदम आपके लिए वैल्यूएबल लगती होंगी और आपके लिए वो वीडियोस देता हूं कि जो शायद दूसरी जगह पर आ, इतने सरल और अच्छे ढंग से ना दी गई हों। हमारी सारी वीडियोस आप देखिएगा, उनमें सबसे ज्यादा आपको हेडिंग्स मिलेंगी, सबसे ईजी लैंग्वेज में मिलेगा। अगर ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हो तो जरा प्लेलिस्ट में जाकर के देखना, आपको बहुत कुछ ऐसा मिलेगा जो आपकी जिंदगी बदल देगा। तो आइए मैं समझाता हूं कि भाई इस मास्टर वीडियो में कौन-कौन से प्रश्न हैं जिनको आपको सबसे पहले तैयार करना है। और गारंटेड इस पूरी वीडियो को देखने के बाद में अगर कोई बच्चा अस्सी परसेंट से कम मार्क्स लाए तो फिर शिकायत आप हमसे करना। बस करना क्या है पूरा ये आज समझ लीजिएगा। ओके, आ, ये बहुत बड़ी बात नहीं है जो हम बोल रहे हैं, हम जितना बोलते हैं उतना करते भी हैं। तो आइए समझाते हैं कि आपको क्या करना है। इन सब प्रश्नों का एक बेस हम बता देते हैं और जब आपके हाथ में पेपर आएगा तो ऐसा लगेगा कि पहले से ही पूरा का पूरा पेपर रटा हुआ है, पेपर आउट जैसा है। ओके, तो आइए समझाते हैं। पहले नंबर पे एक लॉन्ग क्वेश्चन आपके लिए मिलेगा, व्यावसायिक संचार क्या आशय है, व्यावसायिक संचार से क्या आशय है, इसकी प्रकृति, विशेषताएं व कार्यों का वर्णन कीजिए। कार्य नहीं आए तो उद्देश्य आएंगे, सौ परसेंट आएंगे। तो भैया व्यावसायिक संचार क्या होता है? देखो, व्यावसायिक संचार दो शब्दों से मिलकर के बना है, व्यावसायिक प्लस संचार। व्यवसाय का मतलब क्या होता है? जब कोई व्यक्ति धन कमाने के उद्देश्य से कोई ना कोई क्रियाकलाप करता है तो वह उसका क्या कहलाता है? <coughs> व्यवसाय कहलाता है। और व्यवसाय करने में या व्यापार करने में जो अपने ग्राहकों से, दूसरे विक्रेताओं से, ए, उसमें आ, जो कर्मचारी हैं उनसे, सबके मध्य में होने वाला जो वार्तालाप होता है, जिसका सीधा सा उद्देश्य कहीं ना कहीं बिजनेस से जुड़ा हुआ हो, उसे हम क्या कहते हैं? व्यावसायिक संप्रेषण कहते हैं। और प्रकृति है बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है और प्रकृति के लिए पूछता जरूर है, बहुत ज्यादा पूछता है। और जो प्रकृति होती है इसी प्रकृति पे मिली जुली विशेषताएं होती हैं, कार्य होते हैं और उद्देश्य होते हैं, ये इसी पर निर्भर करता है। तो भाई समझ लो कि किसी चीज का नेचर कैसा है तो उसके बारे में और चीजें उसी से मिलती जुलती होंगी, रिलेटेड होगा। तो जो संप्रेषण की प्रकृति होती है उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी प्रश्न भी आ जाता है कि स्पष्ट करो कि संप्रेषण एक मानवीय क्रिया है। ओके, तो यहां पर मैं बता दूं, व्यावसायिक संप्रेषण मानवीय क्रिया इसलिए है क्योंकि मनुष्य अपना व्यवसाय ग्रो करने के लिए, दूसरे लोगों को लुभाने के लिए क्या है कि अपने जो विचार हैं उनका आदान प्रदान बड़े आसानी से कर सकता है और उनमें अपनी समस्त भावनाओं को भी व्यक्त कर सकता है। तो इस तरह से जो संप्रेषण एक मानवीय क्रिया है, संप्रेषण विचारों का आदान प्रदान है, ये सारी चीजें इसकी प्रकृति में आप लिख दीजिएगा। संप्रेषण समय बचाने वाली प्रक्रिया, आप समय बचाने वाली कैसी है? आप हमारे बिजनेस में आ रहे थे और हमने फोन कर दिया तुरंत कि भैया आज मत आना, आपका माल नहीं आ पाया, तो आप नहीं आओगे, समय बचेगा, श्रम भी बचेगा, पैसा भी बचेगा। संप्रेषण द्विमार्गी प्रक्रिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। द्विमार्गी का मतलब है कि एक इसमें संप्रेषण करने वाला <coughs> और दूसरा होता है कौन, सुनने वाला। तो संप्रेषण जो प्रक्रिया है <coughs> वो दो मार्गी प्रक्रिया है। ओके, और संप्रेषण के लिए उचित माध्यम की आवश्यकता होती है। संप्रेषण लगातार होता है, कोई ऐसा टाइम नहीं होता जब communication नहीं होता है। बच्चा जैसे ही जन्म लेता है तब से लेकर के और एंड तक communication करता रहता है। ओके, संप्रेषण से भ्रम दूर होते हैं, संप्रेषण से संबंध मजबूत होते हैं, संप्रेषण से परिवर्तन होता है, संप्रेषण जो है एक दूसरे पर प्रभाव छोड़ता है, संप्रेषण से व्यवसाय का विस्तार होता है, संप्रेषण दो या दो से अधिक पक्षों में ही होता है। ओके, और इसके अलावा संप्रेषण को व्यक्त करने के लिए कोई ना कोई प्रमुख चैनल भी होता है। तो ये सारी जब प्रकृति को आप समझ लोगे, समझ लो कि पूरा ये पेपर आपको बहुत आसान लगने लगेगा। ओके, अब संप्रेषण के जो विशेषताएं हैं ये इन्हीं से रिलेटेड हैं कि दो लोगों में होता है, ठीक, व्यापार के लिए जरूरी है, हैं, और संप्रेषण प्रक्रिया प्रभाव छोड़ती है। अब इनके उद्देश्य और कार्य, ये अगर मैं एक एक करके बताऊंगा तो समझ लो बहुत देर लगेगी। इनके लिए अगर आप हमारे यहाँ से पीडीएफ नोट्स परचेज करना चाहेंगे तो वो भी मिल सकते हैं, या इनके संबंध में जो एक एक प्रश्न का सारा वीडियोस हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में उपलब्ध होगा आपके लिए। और दूसरे नंबर पे संप्रेषण मॉडल क्या है, इसके विभिन्न प्रकार लिखो, किन्हीं पांच का वर्णन कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है संप्रेषण मॉडल। प्राचीन समय से व्यक्ति अपनी बात को रखने के लिए तमाम तरीकों का उपयोग करता रहा था, और जो तमाम तरीकों का उपयोग करता रहा था उनमें से कुछ ऐसे तरीके थे जिनसे सबसे ज्यादा दूसरों पर प्रभाव पड़ा, दूसरों के समझ में सबसे जल्दी आया। वही एक प्रकार से जो रास्ते थे या जो बनावटें थी उनको अपना लिया गया और वही संप्रेषण के क्या कहलाए, मॉडल कहलाए। तो संप्रेषण के मॉडल कोई ऐसा नहीं कोई वस्तु हो, बल्कि वो सभी तौर तरीके, वो सभी नियम जिनसे कि संप्रेषण और प्रभावी बनता चला गया, उन्हीं को हम कहते हैं संप्रेषण के मॉडल। और देखिए मर्फी मॉडल है, एरिस्टोटल मॉडल है, ठीक है, लासवेल का मॉडल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बीबर एवं शैनन का मॉडल है। तो पांच छह जो मॉडल्स हैं उनको आप पढ़ लीजिए और उनके जो डायग्राम हैं वो बना करके आइए, फिर देखिए कि मार्किंग कितनी अच्छी आती है। ओके, अब इसके बाद में संप्रेषण का वर्गीकरण कीजिए, और इसके मतलब वर्गीकरण का मतलब इसके प्रकारों को लिखना है। कभी-कभी संप्रेषण का रूप आ जाता है तो बच्चे डिफरेंस नहीं कर पाते कि रूप और प्रकार क्या अलग-अलग हैं, बिल्कुल अलग हैं। देखो ये नीचे मैंने शॉर्ट में दिया है, रूप दो होते हैं, आंतरिक संप्रेषण, बाह्य संप्रेषण, और इसके जो प्रकार होते हैं वो तीन होते हैं, ठीक है, तीन, एक माध्यम के आधार पे होता है, दूसरा दिशा के आधार पे होता है, और जो तीसरा होता है वह स्थिति के आधार पे होता है। और इसको बुक्स में भी अलग-अलग तरीके से डिफाइन किया गया है, ठीक है, कहीं पर औपचारिक, अनौपचारिक, ये नैगमिक संप्रेषण में आता है, ठीक है, दिशा के आधार पे आता है, लंबवत, क्षैतिज, करणीय आता है, और बनावट के आधार पे जब आता है संप्रेषण तो वो दो ही प्रकार का होता है, शाब्दिक या अशाब्दिक। जो शाब्दिक होगा वो दो प्रकार का होगा, या तो लिखित होगा या मौखिक होगा। जो अशाब्दिक होगा तो वो कम से कम चार प्रकार का, पांच प्रकार का होगा, ठीक है। और उसमें दैहिक भाषा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी शारीरिक भाव भंगिमा से जब हम communication करते हैं तो उसको हम कहते हैं कि दैहिक भाषा। जैसे आप किसी भी व्यक्ति के पास जाते हैं और उसका जो चेहरे की बनावट अगर मुस्कुराता है तो समझ लीजिए कि, अ, एक पॉजिटिव communication हो रहा है। और आपने एक गाना भी सुना होगा, <laughs> <coughs> कि आंखों ही आंखों में इशारा हो गया, तो ये क्या है? आंखों ही आंखों में इशारा हो गया, इसका मतलब क्या है कि आंखों से ही communication हो गया, ए, दूसरे के भाव समझ लिए। तो वही जो जिसमें दैहिक क्रियाओं का, जैसे छोटा बच्चा कोई शैतानी कर रहा है, मुंह से कुछ मत बोलो, एक थप्पड़ दिखा दो, समझ लो कि भैया वो शांत होकर बैठे, वो सोच रहेगा कि पढ़ने ही वाला है। तो ये दैहिक भाषा होती, बहुत इंपॉर्टेंट है दैहिक भाषा communication में। ओके, तो और बाकी शाब्दिक और अशाब्दिक संप्रेषण के बारे में, अरे जिसमें जो communication का है शब्दों का इस्तेमाल किया जाए, चाहे वो शब्द लिखित में हो चाहे मौखिक हो, ठीक, उसको हम कहते हैं शाब्दिक संप्रेषण। और अशाब्दिक संप्रेषण वह संप्रेषण होता है जिसमें विभिन्न प्रकार की बनावटों से, विभिन्न प्रकार के इशारों से, विभिन्न प्रकार के चिन्हों से, विभिन्न प्रकार के जो डायग्राम वगैरह होते हैं, आपने देखे होंगे कहीं पर रोड पे जाते हो तो आपने तरह तरीके के आ, निशान बने हुए देखे हैं, हैं, तो वो सारी चीज़ें अशाब्दिक संप्रेषण में आती हैं और इनके लिए विस्तार से आपको लिखना है। अगला है प्रभावी संप्रेषण से आप क्या समझते हो, इसके तत्व अथवा सिद्धांत बताइए, इसके प्रभाव बताइए, इसका क्या प्रभाव पड़ता है। तो प्रभावी संप्रेषण से आशय वह है कि जब हमको पहले से कोई जानकारी ना हो और कोई व्यक्ति है वो हमको जब उसके बारे में बताता है तो एक विशेष प्रभाव पड़ता है। जैसे हो सकता है आज पहली बार हो, आप लोग मेरे चैनल पे फर्स्ट वीडियो ही देख रहे हो, इससे पहले आपने कोई वीडियो ही ना देखी हो, और इस वीडियो के देखने के बाद में आपके दिल में आया अरे ये तो बहुत काम का चैनल है, क्या पड़ा? प्रभाव पड़ा आप पर। तो समझ लो कि ऐसा communication जो दूसरे पर प्रभाव छोड़े, इसी को कहते हैं प्रभावी संप्रेषण। जैसे हम बच्चों को ये बताते हैं कि बेटा कॉपी कैसे लिखोगे, ठीक, कॉपी कैसे लिखोगे। अब इससे पहले क्या होता है, इस टॉपिक पे किसी ने आ, मतलब पढ़ा ही नहीं हो या उसे किसी ने बताया ही नहीं हो, तो जाहिर सी बात है उसको जैसा आता है वो तो वैसा ही लिखेगा। लेकिन होता क्या है कि अब वर्तमान समय में बहुत चीज़ें परिवर्तित होती चली जा रही हैं और ऐसे परिवर्तन में हर छोटी छोटी बात को अगर आपने परिवर्तित करके नहीं प्रेजेंट किया तो समझ लीजिएगा कि अच्छी मार्किंग कैसे आ पाएगी, दूसरे पर हम प्रभाव ही नहीं डाल पाएंगे। क्योंकि कॉपी में क्या होता है, फर्स्ट पेज भी अलग करके कोडिंग से कॉपियाँ आप चेक होती हैं और कोडिंग से जब कॉपियाँ चेक होती हैं तो वहाँ पर यही पता नहीं चलता है कि ये कॉपी लड़का की है या लड़की की है, किसकी है किसकी नहीं है। और कॉपी में जितना लिखा हुआ होता है वही हमारे आ, आ, हमारे नॉलेज के लिए प्रेजेंट करता है। तो मैं तो कहता हूं कि कॉपी ही तुम्हारा सबसे बड़ा क्या है, धन है, क्योंकि कॉपी में ही जितना अच्छा प्रेजेंट किया हुआ होगा उतनी अच्छी तो मार्किंग मिलेगी। तो कुल मिलाकर के जब सारी चीजें जब स्टूडेंट को समझा दी जाती हैं फिर वो उन्हीं तकनीकों का इस्तेमाल करता है, भले ही प्रश्न आता हो या ना आता हो, लेकिन मार्किंग फिर भी बहुत अच्छी आएगी। क्यों? पूरा मतलब कॉपी का एक एक अक्षर पढ़ के कोई चेक नहीं कर रहा है, हर इन चैप क्वेश्चनों को प्रेजेंट करने का एक कोई ना कोई निश्चित तरीका होता है और जितना प्रेजेंटेशन अच्छा होगा, बस थोड़ी सी राइटिंग अच्छी सी हो, समझ लीजिएगा कि मार्किंग तो वैसे ही बरसात होगी। ओके, और इसके बाद में जो प्रभावी संप्रेषण है आप समझ गए होंगे कि फिर जो जो दूसरे के हृदय पे प्रभाव छोड़े। जैसे हम कॉपी को बता रहे थे कि वो इतना ऊंचा बंडल उसके हाथ में आया और इसके बाद में एक ऐसा बंडल आया, अरे कि जिसमें बहुत अच्छी अच्छी हेडिंग्स हैं, हैं, उसमें लिखा हुआ भी बढ़िया है और अच्छे से प्रेजेंट किया हुआ है। जहां से क्वेश्चन शुरू हुआ वहां पर भी एकदम क्लियरिटी के साथ में दो तीन लाइनें ऐसी थी जिसने स्पष्ट कर दिया कि बच्चे के अंदर नॉलेज है। जैसे हम लोग चावल पकाते हैं ना, चावल जिस बर्तन में भी पकाते हैं हमको चेक करना है कि भाई सारे चावल पक गए नहीं पक गए, तो सारे चावल फोड़ फोड़ के नहीं देखने होते हैं, एक दो चावल को ही देख के पता चल जाता है कि चावलों की स्थिति क्या है। सेम कंडीशन यहां पर है कि जो व्यक्ति कॉपी चेक करता है उसके पास में इतना नॉलेज होता है कि आपकी कॉपी का जैसे ही एक दो पेज पलटा अंदाज लग जाता है माइंड में कि ये किस कैटेगरी का है। ओके, तो वही चीज है कि हम दूसरे के सामने कितना अच्छा प्रभाव छोड़ पाते हैं, यही हमारा प्रभावी संप्रेषण है। इसके तत्व और सिद्धांत समझाइए, प्रभाव क्या पड़ता है इसका। प्रभावी संप्रेषण का प्रभाव इतना पड़ता है कि व्यक्ति का अपना जीवन बदल सकता है, उसका नजरिया बदल सकता है, उसकी सोच बदल सकती है, और उसके अंदर का जो नॉलेज है वो बदल सकता है। क्यों? एक आपने सुना होगा कि मूर्ख ना जानता है और ना मानता है, ठीक, मूर्ख ना जानता है ना मानता है। क्यों? उस पर एक ही चीज नहीं पड़ती है जिसका नाम है क्या? प्रभाव। जब उस पर प्रभाव पड़ने लगेगा तो वो जानेगा भी और मानेगा भी, ठीक। स्वाट विश्लेषण, बेटा चार चीजें हैं, एस डब्ल्यू ओ टी, बहुत अच्छे से इसे डिफाइन कीजिए। ये जब पेपर में आ जाए तो स्वाट विश्लेषण के बारे में शुरुआत से लिखिए कि स्वाट विश्लेषण एक ऐसा विश्लेषण है जो किसी भी कार्य को करने में सफल होने के लिए बहुत बड़ी शक्ति प्रदान करता है कि जब हम किसी फील्ड में वर्क करते हैं तो हमको चार चीजें फेस करनी होती है, चाहे हमारा परिवार हो, चाहे व्यापार हो, चाहे पढ़ाई लिखाई हो, चाहे हम बाहर जाएं, वो चार चीजें कौन कौन सी होती हैं। सबसे पहले है एस, एस फॉर स्ट्रेंथ। ये हमारी पावर जो हमको हर व्यक्ति के पास, जैसे जो लोग ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पास में एक पावर कोई ऐसी जरूर होगी जो दूसरे के पास में नहीं होगी। जैसे हम आपके लिए यहां पर पढ़ा रहे हैं तो हो सकता है हमसे कोई अच्छे पढ़ाने वाले भी हों, ऐसा हम ये नहीं कह रहे हैं कि हमसे अच्छा कोई नहीं हो सकता है, हो सकता है हमसे अच्छे पढ़ाने वाले भी हों, लेकिन हो सकता है कि हमारा प्रेजेंटेशन का तरीका और अच्छा हो और लोगों का तरीका अच्छा ना हो। तो हर व्यक्ति के पास में कोई ना कोई उसकी स्ट्रेंथ होती है, स्ट्रेंथ माने शक्ति होती है, पावर होती है जो दूसरे के लिए इफेक्ट करती है। और डब्ल्यू का मतलब वीकनेसेस, बहुत से लोगों के पास में कुछ ना कुछ वीकनेसेस भी होती हैं। वीकनेसेस का मतलब है कमजोरियां। हो सकता है कि आपके पास में नॉलेज बहुत हो, आपकी राइटिंग सही ना हो, ये कमजोरी है आपकी, हैं। और हो सकता है कि राइटिंग अच्छी हो तो नॉलेज सही से ना मिल पाया हो, सही से टीचर ना मिल पाया हो, सही से सिलेबस ना समझ पाए हो, सही से यूनिवर्सिटी नहीं हो पाई हो, हो सकता है देर से एडमिशन हुआ हो। ये सारी चीज़ें हमारी क्या हो सकती हैं, वीकनेसेस हो सकती हैं। ओ फॉर अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी का मतलब होता है अवसर। हर बच्चे के जीवन में कभी ना कभी अवसर जरूर आता है, कि कुछ स्टूडेंट के में जल्दी आ जाता है, कुछ में देर से आता है, कुछ के में प्रयास करने से आता है और कुछ के में पैतृक रूप से आता है। और टी का मतलब है थ्रेट्स। दुनिया में कोई काम कर लीजिए, बाधाएँ जरूर आएँगी। तो बेटा ठीक यहाँ पर स्वाट विश्लेषण हमको यह बताता है कि हम किसी भी फील्ड में वर्क करते हैं तो चार चीजों का हमें सामना करना होता है। एस फॉर स्ट्रेंथ, जो हमारी पावर होती है, डब्ल्यू फॉर वीकनेसेस, कुछ कमजोरियाँ होती हैं, ओ फॉर अपॉर्चुनिटी, अवसर मिलते हैं, और टी फॉर थ्रेट्स, बाधाएँ भी आती हैं। इन सब चारों को समझने के बाद में जो सफलता के स्तर पे पहुँचता है, इसी को कहते हैं स्वाट विश्लेषण। और अपनी वीकनेसेस और थ्रेट्स, देखो एक के बाद एक है। एस का मतलब स्ट्रेंथ माने ताकत, और डी डब्ल्यू फॉर वीकनेस। आप ये देखो कि आपके पास में ताकत कौन-कौन सी है, फिर ये देखो कि आपके पास वीकनेसेस कौन-कौन सी हैं, फिर ये देखो कि अवसर आपको कहां पर मिल सकता है, ओके, और टी फॉर उसमें बाधाएँ कौन-कौन सी आती हैं। आपने बहुत ज्यादा इस समय यूट्यूब पे देखा होगा कि सफलता अगर प्राप्त करना है तो हर सीढ़ी पे एक कुत्ता बैठा हुआ है जो भौंकेगा जरूर, बस अगर आपने उसके भौंकने पे अगर ध्यान दिया तो सफलता प्राप्त नहीं कर पाओ। उसे भौंकने दो, उसे अपना काम करने दो, तुम उन बाधाओं को पार करते हुए, उनको सहते हुए अपनी मंजिल पे जाओ, यही असली communication है। ओके, तो इसी को हम स्वाट विश्लेषण कहते हैं। आगे है अपुष्ट संप्रेषण, अंगूरी लता संप्रेषण। इसमें क्या होता है, बात का बतंगड़ बनना। जैसे आपने देखा मार्केट में कोई एक हवा चल गई, हवा चल गई का मतलब है कि एक व्यापारी जो बहुत अच्छे से बिजनेस कर रहा है, बाई चांस उसका एक दो प्रोडक्ट खराब निकल गया, आप पूरे मार्केट आ रहे हैं उसके यहाँ का तो सामान बिल्कुल खराब है, उसकी दुकान पर छापा पकड़ गया, वो पकड़ा गया, चाहे बेचारे का कुछ ना हुआ हो, लेकिन फिर भी मार्केट में एक हवा उड़ गई तो समझ लो कि उसको रोकने वाला फिर कोई नहीं है। इसीलिए इस संप्रेषण को क्या अपुष्ट संप्रेषण कहा जाता है। अंगूरी लता संप्रेषण इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी जो आकृति होती है वह अंगूर के गुच्छे जैसी होती है, यानी ये स्टार्ट होता है एक मिले, दो मिले, तीन मिले, चार मिले, पांच मिले, छह मिले, इस तरह से बहुत सारे लोग इसको मिलते हुए चले जाएँगे और ये आगे बढ़ता हुआ चला जाएगा, फिर, फिर पता नहीं कब खत्म होगा जाकर के। तो एक अंगूर जैसी गुच्छी आ जाती है, शुरुआत में धीरे चलता है, फिर स्पीड बढ़ती है और बढ़ती है और बढ़ती है और बढ़ती है, फिर धीरे धीरे कम होता चला जाता है थोड़े टाइम के बाद। इसलिए इस संप्रेषण को हम अंगूरी लता संप्रेषण कहते हैं। इसके गुण दोष भैया हमारे नोट्स देख लीजिएगा, अगर हमारे नोट्स आपको मिल चुके हैं या जिन गुरुजी के यहाँ पढ़ रहे हो वहां से देख लीजिए। देखिए bcom कर रहे हो जीवन में, ठीक, तो कुछ ना कुछ अपना सहारा जरूर कर लीजिए। एक अच्छे टीचर जो आपको लगे दुनिया में उसका अपना सहारा जरूर बना लीजिए, क्योंकि bcom दोबारा नहीं करने को मिलेगा। ओके, अगला संप्रेषण बाधा आपसे क्या समझते हो, संप्रेषण की प्रमुख बाधाएँ बताइए, इनको दूर करने के लिए सुझाव दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हम कोई communication करते हैं तो उस communication में अचानक आने वाली रुकावट जो किसी भी पक्ष से हो सकती है उसको हम क्या कहते हैं, संप्रेषण की बाधा कहते हैं। जैसे ये पूरा हमको पढ़ाना था, लेकिन कुछ स्टूडेंट हैं उन्होंने देखा शुरू में दो चार लाइनें पढ़ाई, वहीं पे देखा और वहीं से चल दिए, ठीक, संप्रेषण की बाधा है ये। क्यों? दूसरे की जब तक पूरी बात नहीं सुनोगे तब तक वो चीजें हमको कहां से प्राप्त हो पाएँगी। ओके, कहते भी हैं last speaker has a great chance to end the influence of first speaker, यानी बाद में बोलने वाला वो सारा प्रभाव खत्म कर दे सकता है जिस व्यक्ति ने पहले बोला हो, ठीक है। क्यों? वो सब सुना हुआ है किसने क्या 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 कहा, लेकिन वो तभी तो कर सकता है जब एक पूरी प्रोसेस के थ्रू चलेगा। यही संप्रेषण की एक प्रमुख बाधा होती है। हमेशा वही व्यक्ति अच्छा स्पीकर बन सकता है जिसने जो अच्छा लिसनर रहा हो, जिसने प्रभावपूर्ण तरीके से सुना हो। हम सारी चीज़ों को अगर ध्यान से सुनेंगे, समझ लो अच्छा कर पाएंगे। अगर हमारे गुरुओं ने अच्छा पढ़ाया ना होता और हमने अच्छे से पढ़ा ना होता तो बिना हमारा कोई स्टूडेंट, हम आपको बताएं, हाथ में बुक नहीं लेता है, बुक लेने की ज़रूरत ही नहीं है। क्यों? कोई टॉपिक बोल दिए फटाफट वो बोलेगा। क्यों? ऐसा हम भी करते हैं, ऐसा वो भी करते हैं। थोड़े समय बाद योग्यता अपने आप बोलती है। वो इसलिए क्योंकि जब इन सब बातों को हम माइंड में सेट कर लेंगे तो ज़रूरत नहीं होती है हमको किसी अन्य चीज़ की। और ये गॉड गिफ्टेड होता है जो हर किसी के पास होता है, बस उसको डेवलप कर पाना ना कर पाना ये हमारी जिम्मेदारी और आपकी जिम्मेदारी होती है। तो संप्रेषण करने में अनेक बाधाएं आती हैं, कहीं पर दूरी अधिक है, कहीं पर शोर अधिक है, कहीं पर चैनल की दिक्कत है, है कहीं पर गलत टाइम है। जैसे तुम्हें किसी का बीमा करना है, कोई व्यक्ति बीमार है और तुम कह रहे हैं बीमा करा लो, तो समझ लो गालियां ही देगा, कहेगा हम मरने जा रहे हैं और कह रहा बीमा करा लो, या बीमार है दवाई ले करके आ रहे हैं, डॉक्टर को देने को पैसे नहीं, वो कह रहा बीमा करा लो। तो कुल मिलाकर के ये भी एक बाधा है कि उचित समय का ना होना, ये भी है एक समस्या, ठीक है। तो तमाम बाधाएं, कम से कम 20-25 बाधाएं हैं, और इनको दूर करने के लिए बस जो बाधाएं हैं उनको सुधार करने के लिए, जैसे communication समय से करना चाहिए, communication में उचित शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, communication में दो अर्थी शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, communication में सामने वाले का हाव भाव पहले जान लेना चाहिए। ये सारी चीज़ें जब होंगी तो जो communication है उसकी बाधाएं कम हो जाएंगी। दूरी अधिक है, दूरी कम कर लेना चाहिए, शोर अधिक हो रहा है, शोर को हटा देना चाहिए, ठीक है। जैसे मंच पर नेताजी भाषण देते हैं तो बहुत लोग लोग हा हल्ला करके तालियां बजाते हैं और तब तक नेताजी क्या बोल गए पड़ोस वाले को पता ही नहीं चलता है। क्यों? तब तक तो तालियां ही पिट रही हैं, तो सुनेगा कौन। तो इस तरह से ये संप्रेषण की क्या है बाधाएं हैं जिनको दूर किया जा सकता है। अगला बहुत इंपॉर्टेंट है, साक्षात्कार किसे कहते हैं। देखिए साक्षात्कार को अंग्रेजी में इंटरव्यू कहते हैं। इसको ऐसे लिखना, इंटरव्यू दो शब्दों से मिलकर के बना है, इंटर प्लस व्यू। इंटर माने होता है प्रवेश करना, व्यू माने विचारों से। जब दो या दो से अधिक पक्ष एक दूसरे के विचारों से साक्षात रूप में यानी प्रत्यक्ष रूप से जब आदान प्रदान करते हैं तो इसी को हम क्या कहते हैं, साक्षात्कार कहते हैं। और एक साक्षात्कार में यह बहुत पूछा जाता है कि कौन-कौन सी बातों को ध्यान में रखना चाहिए। तो साक्षात्कार में जो प्रश्न है उनको ध्यान से सुनना चाहिए, प्रश्नों के उत्तर सटीक देना चाहिए, ऐसा नहीं इधर उधर देखना चाहिए, ना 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 ना, वेशभूषा ठीक से आ, मतलब बना के जाना चाहिए, अच्छे से वहाँ पर जाना चाहिए, और बैठने उठने का जो तरीका है वो ठीक होना चाहिए, और जो आई कॉन्टैक्ट है वो बनाए रख करके तब बात करना चाहिए, ठीक है। और वहाँ पर अपनी योग्यता को पूर्ण रूप से प्रकट करने का पूरा पूरा प्रयास करना चाहिए, और जो अपनी कमियां हैं उनको पूर्ण रूप से छुपाने का भी प्रयास करना चाहिए। क्यों? हम अपनी कमियां अगर दूसरे को बताएंगे तो हम प्रभाव कैसे डाल पाएंगे, ठीक है। और ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो परिपूर्ण हो, सब में कुछ ना कुछ कमियां भी होती हैं, ओके। और इसके बाद में साक्षात्कार के प्रकार बेटा ये आ, दे, मतलब आ, जो साक्षात्कार प्रकार प्रकार होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? छटनी साक्षात्कार, प्राथमिक साक्षात्कार, पारिवारिक साक्षात्कार, व्यापार व्यावसायिक साक्षात्कार, ठीक है। और ये जो साक्षात्कार हैं इनमें मोस्टली जो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं वो अपने व्यापार, क्योंकि communication हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक, business communication पढ़ रहे हैं, तो बिजनेस से रिलेटेड ही ज़्यादातर नौकरियों इत्यादि वाले साक्षात्कारों की बात ज़्यादा करते हैं। आगे व्यापारिक पत्र, अरे प्राचीन काल में इतने संसाधन नहीं थे, प्राचीन काल में जो क्रेता और विक्रेता के मध्य communication का सबसे बड़ा जरिया था व्यापारिक पत्र थे। और पत्रों पर लेखों से क्या है कि communication होना, विचार लेना विचार देना, यही हमारा कहलाता था क्या, साक्षात्कार, सॉरी व्यापारिक पत्र कहलाते थे, ठीक है। यानी बेपत्र जो व्यवसाय को चलाने के लिए सूचनाओं का आदान प्रदान करने हेतु किए जाते थे उन्हें व्यापारिक पत्र कहते थे। इनके प्रकार बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, गश्ती पत्र है, परिपत्र है, पूछताछ के पत्र है, निरख पत्र है, ठीक है। इन सब पत्रों को लिख दीजिए और एक पत्र का नमूना, एक दो जो आ, हैं पत्र, उनको पढ़ करके देख लीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट है संप्रेषण के आधुनिक साधन, देखिए रेडियो है, टेलीविजन है, इंटरनेट है, कंप्यूटर है, मोबाइल फोन है, सेल्यूलर फोन है, ठीक है, फैक्स मशीन है, यानी जो वर्तमान समय में communication कर रहे हैं, ठीक है, वो सारे के सारे इसी में आते हैं। और जो communication के जो साधन हैं करीब पंद्रह और सोलह हैं, ठीक। इन साधनों के लिए आप सही से पढ़ के जाइए, किसी एक का वर्णन करना होगा, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स कर लिखना है, गुणदोष लिखना है, महत्व लिखना है, और अगर वो आप पर छोड़ दे तो आप मोबाइल फ़ोन को मतलब चुन लेना और उसी के बारे में पूरा लिखना, ठीक है। आप जानते हो कि उसका क्या क्या महत्व है। ये लॉन्ग क्वेश्चन है, इनके अलावा शॉर्ट क्वेश्चन मैं यहाँ पर बता दूं, देखो इतना सब कुछ अगर पढ़ लिया एक प्रश्न नहीं बचेगा, अथवा वाले भी सौ परसेंट यहीं से आएंगे, ठीक है। देखिए प्रतिपुष्टि का अर्थ, विशेषताएं व प्रकार लिखो। प्रतिपुष्टि, जब हम कोई communication करते हैं, सामने वाले का जो जवाब आता है वो हमारा क्या कहलाता है, प्रतिपुष्टि कहलाता है। दैहिक भाषा संप्रेषण, दैहिक वही शारीरिक भाषा जो कि हमने थोड़ी देर पहले बताया था, एक गाना के माध्यम से हमने बताया था, आंखों ही आंखों में इशारा हो गया, तो वही चीज़ है हमारी क्या, दैहिक communication, ओके। और संप्रेषण के रूप में आंतरिक और बाह्य दो प्रकार के संप्रेषण होते हैं। जब communication संस्था के अंदर अंदर ही होता है, यानी अंदर के कर्मचारियों के द्वारा होता है, ठीक, तो उसे हम कहते हैं क्या, आंतरिक। और जब किसी बाहरी व्यक्ति के साथ में हम विचारों का आदान प्रदान करते हैं उसे हम कहते हैं बाह्य संप्रेषण। औपचारिक व अनौपचारिक संप्रेषण, औपचारिक वह होता है जिसमें नियम, कायदे, कानून, यानी अधिकारी और कर्मचारी के मध्य, ठीक। और अनौपचारिक क्या होता है, कर्मचारी कर्मचारी, यानी समकक्ष, ठीक। जैसे तुम दोस्त दोस्त हो, एक दूसरे से, से तू तड़ाक बोल सकते हो, गालियां दे सकते हो, है, और आ, मतलब हंसी मजाक कर सकते हो, अनौपचारिक संप्रेषण में आता है। लेकिन जब भी आप अपने आ, किसी अधिकारी से बात करेंगे, किसी ऑफिस में जाकर के बात करेंगे, औपचारिक, दस बजे जाओगे, दस से पहले नहीं जाओगे, और बड़ी शालीनता से बात करोगे, आदरणीय कह के बात करोगे, ठीक है, गालियां नहीं दोगे, ठीक। गालियां दोगे तो वो तुम्हें क्या देगा, अंदाजा लगा लेना। संप्रेषण के प्रमुख कोई पांच सिद्धांत, ठीक है।
संप्रेषण के जो सिद्धांत हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं, और कोई पांच सिद्धांत आपसे पूछ रहा है तो जो संप्रेषण के सिद्धांत हैं वो नम, पहला तो है कि संप्रेषण दो, आ, दो के मध्य में होता है, कम से कम दो मार्गीय है, ठीक है। संप्रेषण में एक निश्चित, इसका कोई ना कोई माध्यम होता है, संप्रेषण का कोई ना कोई विषय होता है, संप्रेषण का कोई ना कोई समय होता है, संप्रेषण का कोई ना कोई उद्देश्य होता है। ये सारे इस तरह के सिद्धांत हैं। और अच्छी व्यावसायिक रिपोर्ट कैसी होनी चाहिए? सरल होनी चाहिए, स्पष्ट भाषा में होनी चाहिए, उचित प्रारूप में होनी चाहिए। संप्रेषण का द्विमार्गी होना, टू वे communication. यार communication हमेशा एक व्यक्ति में नहीं हो सकता है, कम से कम दो लोग चाहिए, दो से अधिक हो सकते हैं, इसी को हम कहते हैं communication. इसमें क्या है, एक चित्र बना के आना, यहाँ जगह तो है नहीं, कहाँ बना दें, चलिए एक छोटा सा हम बता देना, इस तरह का बनाना, ठीक। ऐसे लिखना, पहले नंबर पर लिखना प्रेषक, ठीक, दूसरे नंबर पर लिखना संदेश, ठीक, तीसरे नंबर पर लिखना माध्यम, ठीक, यहां पर लिखेंगे प्राप्तकर्ता, ठीक, उसके द्वारा जो दिया जाता है वो क्या होती है, स्वीकृति, ठीक, फिर किसकी जगह आ जाएगी, प्रेषक, ऐसे करके एरो बना देना सभी में, ठीक। तो एक प्रकार का ये डायग्राम बन गया, ठीक, सही है। इसी को कहते हैं संप्रेषण का द्विमार्गी होना, ठीक। और इसमें आपने देखा कि जो प्रेषक है लौट करके उसी के पास में आ गया, यानी प्राप्तकर्ता और प्रेषक कम से कम दो लोगों का होना communication में बहुत जरूरी है। समूह चर्चा, इसको आप पंचायत के नाम से जानते होंगे। मोस्टली बहुत सारे लोग बैठ करके किसी भी टॉपिक पे विचार विमर्श करते हैं, विचारों का आदान प्रदान करते हैं, तो इसी को हम कहते हैं समूह चर्चा। भाषण, जब सब लोग सुनते हैं, एक व्यक्ति खड़ा होकर के स्पीच देता है और किसी भी विषय के बारे में विस्तारपूर्वक बोलता है और सभी लोग उसके लिए ध्यानपूर्वक सुनते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, भाषण। विचार गोष्ठी, विचार गोष्ठी क्या होती है, समूह चर्चा और विचार गोष्ठी में क्या होता है, समूह चर्चा में एक व्यक्ति कहेगा, दूसरा जवाब दे देगा, तीसरा बोलेगा, चौथा भी जवाब देगा, मतलब इसमें सब एक साथ मतलब चलता रहता है, जिसे राय मशविरा कहते हैं। लेकिन विचार गोष्ठी में क्या होता है, एक एक व्यक्ति को मौका मिलता है, वो अपने विचार रखेगा, फिर दूसरा अपने विचार रखेगा, तीसरा अपने विचार रखेगा। माइनर डिफरेंस है। आत्म विकास, इतना सब कुछ मैंने समझाया, इसके बाद में तुमने बहुत कुछ सीखा भी होगा अगर यहां तक वीडियो देख रहे हो। वही चीज आपकी आत्मा में क्या हो गया, विकास हो गया, ठीक है। और आत्म विकास, दृष्टिकोण, बहुत से लोगों ने इसको इस नजरिए समझा होगा, ये सामने वाले की अटकी है तभी वो ये सब बातें बता रहा है, या बहुत पैसा पैदा करने के लिए सब बोल रहा है, वो उसका अपना दृष्टिकोण है। बहुत से बच्चों ने सोचा होगा कि हाँ ये इन्होंने अच्छा बताया, इससे हमारा कैरियर बनेगा, हमको नॉलेज मिलेगा, तो यही चीज दृष्टिकोण है। यानी कोई व्यक्ति कैसे देखता है, दूसरे को देखने का नजरिया क्या है, यही उसका क्या कहलाता है, दृष्टिकोण कहलाता है। अगर मुझ पे वन परसेंट भी भरोसा करते हो, हमेशा पॉजिटिव रहिए, ओके। दुनिया में बेटा कोई किसी के लिए फ्री नहीं है, कोई कंपनी ऐसी नहीं है जो तुम्हारे कल्याण की भावना करेगी, कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है जो सबसे पहले अपना हित नहीं देखेगा। यही दृष्टिकोण है। और सारी चीजों में ये देखा करो कि उसका भी कल्याण हो और उसके साथ में फिर मेरा कल्याण हो, तब आपके लिए हर चीज पॉजिटिव और अच्छी, ज्ञानवर्धक, उपयोगी सब कुछ साबित हो। कोई घटना घटित होती है, मैं तो सोचता हूं अरे बहुत अच्छा रहा, ठीक, नुकसान हो जाए अरे सीख मिली कम से कम। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो हमारी फीस कह देते हैं हाँ हम पे कर देंगे, नोट सेंड कर दिए, ये कर दिए, नहीं करते, क्या कर लोगे, है? लेकिन ये सब चीज़ें पॉजिटिव में हमको कोई ना कोई सीख देती हैं, हैं? और भाई मेहनत कर रहे हैं, ऑफिस चला रहे हैं, स्टाफ है हमारा, हैं? बहुत सारे कर्मचारी हैं, रेंट पे करना होता है, टैक्स पे करना होता है। भाई अगर अकाउंट में कोई पेमेंट लेता है तो जाहिर सी बात है टैक्स से तो बच ही नहीं सकता है, हैं? तो इस तरह से हर व्यक्ति का अपना देखने का क्या होता है दृष्टिकोण। बहुत से बच्चों की कुल जो वास्तव में जो अच्छे बच्चे हैं उनको तो दो मिनट भी नहीं लगते हैं ट्रांजेक्शन करने में। उनको बोलो कि भाई तुम्हारी वन थाउजेंड फीस है, हैं? और हम ये सारे जो पेपर हैं वो आपको पढ़ा देंगे, तीनों पूरा सेमेस्टर पढ़ा देंगे, वो पाँच मिनट नहीं लगाते हैं। बहुत से हम गरीब हैं, हमको हमारे पास पैसा नहीं है, ये चला रहे हैं स्मार्टफोन, कर रहे हैं bcom, ठीक ए, और मतलब पढ़ाई के लिए नहीं है, तो समझ लो कि जीवन में फिर तरक्की कैसे करोगे यार। तो ये उनका अपना क्या होता है, दृष्टिकोण होता है। हालांकि कोई अन्यथा मान लेना इसके लिए। श्रोता विश्लेषण, सुनने वाले हर तरीके की बात को अपने अपने नजरिए से समझते हैं, वही उनका क्या विश्लेषण कहलाता है। यानी किस श्रोता ने किस नजरिए से क्या देखा, इसी को हम कहते हैं श्रोता विश्लेषण। और इसके उद्देश्य होते हैं कि श्रोताओं को छांटना कि कितने श्रोता प्रभावी हैं, कितने अप्रभावी हैं, कितने आ, निष्क्रिय हैं। सांस्कृतिक संप्रेषण का मतलब सीधा सीधा वो संप्रेषण से लिया जाता है जिसमें हम अपनी भारत की धरोहर को, अमूल्य धरोहर को अपनी आगे आने वाली पीढ़ी में हम ट्रांसफ़र करते हैं, उसके लिए सांस्कृतिक संप्रेषण कहते हैं। आपने देखा होगा जगह जगह पर नुक्कड़ नाटक होते रहते हैं, भजन कीर्तन होते रहते हैं, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारों में, चर्च में तमाम तमाम तरीकों के जो आ, प्रोग्राम हैं वो आयोजित होते हैं। इन सब का मतलब क्या है कि हमारी जो आगे आने वाली पीढ़ी है वो उनसे ओतप्रोत हो और उनसे सीख ले, उनकी भावनाओं को समझे। जैसे आ, होली है, दीपावली है, ईद है, बैसाखी है, और जो क्रिसमस है, इन सब का एक ही मकसद है कि हम अपने रीति रिवाजों में आ, मतलब समझें कि हमको आगे क्या किस तरह से करना है। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, कोई भी मजहब ऐसा नहीं है, चाहे कोई भी हो, जो आपको बैर सिखाए। बैर कौन सिखाता है? संगति सिखाती है, संगति, ओके। और ये दृष्टिकोण सिखाता है जो हमको हमारे देखने की दृष्टि दूसरे की प्रति कैसी है, ठीक। E commerce, email, e banking, internet, ये बहुत पूछा जाता है। इंटरनेट, कई इंटरनेट दो शब्दों से मिलकर बना है, इंटर प्लस नेट। इंटर माने प्रवेश करना, नेट माने जाल। जब कंप्यूटरों के जाल में हम प्रवेश करते हैं उसे हम कहते हैं इंटरनेट। ई बैंकिंग इलेक्ट्रॉनिक सिग्नलों के माध्यम से, इलेक्ट्रॉनिक ऐप के माध्यम से जो मनी ट्रांसफर होती है इधर से उधर, ठीक, जैसे पेटीएम है, गूगल पे है, फोन पे है, ये सब चीज़ें हमारी ई बैंकिंग में आ रही हैं। ई commerce का मतलब है कि साइटों के माध्यम से जो ऑर्डर लिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, वो हमारे क्या है, ई commerce है। ईमेल एक इलेक्ट्रॉनिक मेल है, जो डाक है, प्राचीन समय में वो तो हार्ड कॉपी में जाती थी, लेकिन जब हम सिग्नलों के माध्यम से ही एक दूसरे से वार्तालाप कर लेते हैं, जैसे इस समय पूरा वीडियो आपके पास में पहुंच रहा है, पता क्या हो रहा है, ये बताओ क्या हो रहा है, ये आपको ईमेल का ही एक रूप है, जो ये सारी बातें एक वीडियो के माध्यम से आपके लिए ट्रांसफर हो रही हैं। तो कैसा लगा ये? इन सबको तैयार करने के बाद सब कुछ पड़ा हुआ लगेगा। ओके, और जो स्टूडेंट हमसे जुड़ना चाहते हो तो उनके लिए ऑफिस का नंबर है nine seven one nine eight triple one zero one, जहां से आप हमारे चैनल से अगर जुड़ना चाहोगे जुड़ सकते हो। ओके, तो कैसा लगा ये ज़रूर लिखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।